Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि भीम के अंदर 10,000 हाथियों का बल कैसे था और क्यों था। तो सबसे पहले आप लोगों को यह पता होना चाहिए है कि mahabaharat काल के समय हस्तिनापुर के राजा पांडु हुआ करते थे और उनके 5 पुत्र थे जो कि पांडव कहलाए जाते थे। वैसे तो यह पांचों संतान हस्तिनापुर के राजा पांडु की ही औलाद थी, मगर उसके पश्चात यह देवताओं की भी संतान कहलाई जाती थी, जैसे कि युधिष्ठिर भगवान धर्मराज के पुत्र माने जाते हैं, अर्जुन देवराज इंद्र के, नकुल और सहदेव अश्विनी कुमार के, साथ ही साथ भीम वायुदेव के पुत्र कहलाए जाते हैं। और आपको पता होगा कि hanuman जी भी वायुदेव के ही पुत्र थे। आगे बढ़ते हैं तो एक दिन कौरव और पांडव खेल रहे थे। उसी के पश्चात जो duroyadhan था उसने भीम को खाने में जहर मिला के खिला दिया। इसी के पश्चात भीम बेहोश हो गए और भीम को बांधकर duroyadhan ने गंगा में फेंक दिया। इसके पश्चात जब वो गंगा में नीचे समा गए, इसके बाद नागों ने आके भीम को डसना शुरू कर दिया। उसके बाद उनका जो भी शरीर में जहर था वो ख़त्म हो गया, क्योंकि नागों के डसने का जहर और जो उनके शरीर में अंदर का जहर था, तो जहर ने जहर को काट दिया और जहर का सारा असर ख़त्म हो गया। फिर भीम को जब होश आया तो उन्होंने सारे नागों को मारना शुरू कर दिया। इसी को देखते हुए जितने भी नाग थे वह अपने राजा यानी कि नागराज वासुकी को बुला के लाए और उन नागराज वासुकी के साथ आर्यक नाग भी आए। आर्यक नाग ने भीम को पहचान लिया और वासुकी को सब बताया कि भीम कौन है। इसी के पश्चात नागराज वासुकी प्रसन्न हुए और उन्होंने नागलोक के कुंडों का रस भीम को पिलाया, जिसको पीने के पश्चात भीम के अंदर 10,000 हाथियों का बल आया। तो अभी के लिए बस इतना ही। सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए ज्ञान मंत्रा Home Remedies. धन्यवाद।